हेलो, वल्कम टो बी बैंकर दिसंजीव, स्वागत दोस्तों माचाम बी बैंकर में, स्वागत इस वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में लोग सीखेंगे अंग्रेजी कैसे पढ़े, how to read English दोस्तों बिल्कुल बेसिक से सुरुआत कर रहे हैं इस कोर्स की class 1 है ये अगर आपको अंग्रेजी कुछ भी पढ़ना नहीं आता, बिल्कुल भी नहीं आता तो घबराये मत इस complete course को करने के बाद आप अंग्रेजी पढ़ना सीख सकते हैं चाहे वो कोई भी newspaper हो, कोई स्टोरी हो, कोई भी content हो जो अंग्रेजी में है आप उसको आसानी से पर सकते हैं, बस थोड़ा सा धहरे रखना है, पूरे वीडियो लेशन को follow करना है class 1 है ये, तो चले शुरू करते हैं my friend बड़ इससे पहले आपसे गुज़ारिस होगी, अगर हमाने चानल पे नए है तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर लिजे, बैल आके जरूर प्रेस कर लिजेगा ताकि आपको वीडियो की notification सबसे पहले मिल जाए, समय पे मिल जाए, on time पे मिल जाए और आप हमें follow कर सकते हैं किसी भी social media platform पे, चाब फेस्बुक हो, twitter हो, tumbler हो, instagram हो, telegram हो, whatsapp हो, tiktok हो, hello हो, सभी जगह हम लोग आपकी सेवा में मौजूद हैं, तो आप कहीं पे भी follow कर सकते हैं, वीडियो को like करना मत भूलिए, because video is top class A1 धासू, as always हमेशा की तरह, okay my friend, चले प्रू करते हैं, दोस्तों सबसे पहले हम लोग decode करेंगे, समझेंगे letters को, English के letter का Hindi क्या होता है, है ना, ये सबसे महत्रपून है, सबसे important यही है, clear है, तो A, है ना, A का मतलब होता है, A, A का मतलब A, B का मतलब B, B का मतलब B, C का मतलब, ये जो C है, C का दो मतलब होता है, हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, तब सीखेंगे कब सोख होगा, कब कोख होगा, है ना, फिलहाल के लिए आप बस याद रखिए, C का मतलब शो, ठीक है, और को भी हो सकता है, D का मतलब दो, ठीक है, D का मतलब दो, डो, clear है, E का मतलब E और A, ठीक है, आगई समझ, E का मतलब B का मतलब ब, C का मतलब शो, या को, है ना, और D का मतलब दो, डो, E का मतलब E, A, यहाँ पर आपसे एक निवेदन होगी, आप कॉपी पे निकालिए और इसको नोट करना चालू खेजिए, नोट करते चलिए उसको याद करते चलिए, चुकिए अगर ये याद नहीं रहेग ठीक है, याद करना है, प्रैक्टिस करना है, A, B, C, D, E, चलिए, बढ़ते हैं अगले लेटरस की और, F का मतलब फो, F का मतलब फो, G का मतलब गो, H का मतलब हो होता है, H का मतलब हो, I का मतलब E, I का मतलब क्या है, E, J का मतलब जो, J का मतलब जो, ध्यान देना है, G का गो है है ना और जे का ज़ है देखिएगा है ना जी का ग़ जे का ज़ क्लेर है चलिए लेते हैं अगला लेटर के ल, एल, एम, एन, ओ के का मतलब को L का मतलब law M का मतलब ma N का मतलब no O का मतलब O O कार वाला है ना O में O कार ध्यान से देखिएगा है ना K का को L का law M का ma N का no O का O है ना यह याद रखने वाले बत बिल्कुल basic से हम लोग चल रहे हैं ध्यान रखना है patience रखना है ध्यान रखना है ना घबराईएगा मत मैं आपको वादा करता हूँ कि अंग्रेजी पढ़ना सिखा दूँगा बस विश्वास रखना है और सीखते चलना है clear है? चलिए बढ़ते हैं अगले letter के और अगला letter है P P का मतलब P Q का मतलब Q भी होगा Q का Q भी होता है Q भी होता है R का मतलब R S का मतलब S Dekhyeगा C का मतलब ही S हम लोग पढ़े थे C का S का और S का मतलब ही S होता है तो इसको बस जहान रखना है घबराना नहीं है कि सर confusion तो नहीं होगा कोई confusion नहीं होगा जब हम लोग प्राक्टिस करेंगे सब सीख जाएंगे है न T का मतलब T और T दोनों होता है T का T भी हो सकता है T भी हो सकता है मतलब जैसे मान लीजे अगर आपको Tom यूज करना है तो T हो जाएगा और या या मान लीजे आपको कुछ भी इसे ट्री करना है या कुछ भी जैसे कि T से जो सब्द है तो उसको आप T भी यूज कर सकते है क्लियर है आने वाले जब हम लोग प्राक्टिस करेंगे तब इसको हम लोग जादा डीटेल में कवर करेंगे अभी आप बेसिक इसको X का क्या होगा X मतलब आधा का और स Y का मतलब य Y का मतलब य Clear है Z का Z Z का क्या होगा Z Z से Z अब देखिए Z का परियोक थोड़क कम होता है चुछ कि Z के लिए हम लोग क्या यूज करते है Z का परियोक करते है है ना तो उसको याद रखना है, Z का परियोग बहुत काम होता है, तो हम लोग को सबको याद रखना है, मैं एक बार revise करा देता हूँ, आपको सबको फिर से, है न, ये देखिए, A का A, B का B, C का S का, D का D, D, E का E, A, क्लिर है, F का F, G का G, H का H, I का E, J का J, क्लिर है, K का K, L का L, M का म, N का न, O का O, और मैं O कार, है न, P का P, Q का Q, या क्व, R का R, S का SH, T का T, तो दोनों हो सकता है, क्लिर है, U का O, B का W, W का भी W, X का KS, है न, Y का, Y, and Z का Z, आप चले, इसको हम लोग सब्द के साथ देखते हैं, प्रियोग करते हैं, अभी आज जो मैं इस क्लास में छोटी से आपको एक प्रियोग बताऊँगा, ठीक है, ये देखे, जब भी दोस्तों आपको 80 मिले, जब भी क्या मिले, 80, last में 80 मिले, तो उसका pronunciation, उसका उच्चारण 8 होगा, क्या होगा, 8, ये देखे, M, A, T, है ना, तो म, M का म होता है, और 80 का मतलब 8 ले लेना है, है ना, ये देखे, 80 का, 8 ले लेना है, तो म, प्लस 8, मैट, म, प्लस 8, मैट, क्लियर है, देखे, म, हम लोग ने पढ़ा, K, L, M, N, O, M का मतलब म, होता है, और 80 का, 8 ले लेना है, तो मैट हो क्या, बिल्कुल बेसिक से चल रहा है, हम लोग, है ना, बिल्कुल 0 से, और बढ़ेंगे, जब हम लोग धीरे से, 3 लेटर, 4 लेटर, 5 लेटर, 6 लेटर, जितना भी बढ़ा लेटर सो, सब लेटर हम लोग लोग सीखेंगे, है ना, फिर से देखिए, 8 का, 8 होता है, तो, H, 80, H का मतलब हो होता है, और 80 है, तो, 8 ले लेंगे, हो प्लस 8, हैट, क्लियर है, चलिए, यह देखिए, रैट, आर से, रह, है ना, और 80 का, 8, यह वला, है ना, तो, आर, प्लस 80, यहनि, रह, प्लस 8, रैट, है ना, समझ में आ रही है, तो, यह था 80 का प्रियोग, यह बस हम लोग एक छोटा सा एक्जामपल ले रहे से, ताकि इसको अम लोग देख सके कैसे प्रियोग होता है, और यह सभी प्रियोग हम लोग बारी बारी से, जितने भी प्रियोग है, मैं सारे क्लास इसमें आपको करके बता दूँगा, ओके, तो, उमीद करता हैं दोस्तों, आपको पसंद आया है, वीडियो समझ में आया है, जो चीज आप सीख रहे हैं, है ना, और ऐसे हम लोग धीरे-धीरे पेसेंस रखेगा, धहरे रखेगा, और जो भी मैं बता रहा हूँ, उसको no down करते चलेगा, आप बिलकुल, मैं वादा करता हूँ, मैं आपको अंग्रेजी पढ़ना सिखा दूँगा, दोस्तों, अगर आप अंग्रेजी बोलना चाते हैं, यह तो हम लोग पढ़ने की courses कर रहे हैं ना, अगर आप अंग्रेजी बोलना चाते हैं, इस पोकें इंग्लिस की course करना चाते हैं, इस पोकें इंग्लिस की course हमारे चैनल पर अविलेबल है, और उसी से based, उसी के regarding जो एक e-book है, वो हमारी है, उसको आप अगर लेना चाते हैं, तो इस दिये गए नंबर पर आपको WhatsApp कर लेना है, WhatsApp करने वाद आपको पता चल जाएगा कैसे आप इस e-book को ले सकते हैं, इस e-book में complete 500 pages हैं, जिसमें 55 plus topics हैं, जो आपको अंग्रेजी सुरू से बिल्कुल सिखाया जाएगा,